नमस्कार दोस्तों, मैं विजय तिवारी, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the books society में, जहां हम आज की क्लास में सब्जेक्ट कोड BPSE 143 के Chapter नंबर 10 की चर्चा करेंगे। Chapter का नाम होगा चुनावी राजनीति। इससे पहले 9 चैप्टरों की वीडियो ऑलरेडी चैनल पर अपलोड है। यदि आपने उन लेक्चरों को नहीं सुना है तो सबसे पहले उन लेक्चरों को जरूर सुनिएगा, ताकि आने वाले जो Chapter हैं और ये Chapter हैं वो एक सीरीज़ में आपके पूरे हो सकें। इसके साथ साथ यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल से जुड़ना ना भूलिएगा। तो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास हमारी चुनावी राजनीति पर होगी। तो देखो, पता है क्या है चुनावी राजनीति है क्या? आप ये देखते होंगे, कई बार आपके मन में ये बात आती होगी कि जितने भी राजनीतिक दल हैं, जितनी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, ये चुनावों के टाइम पे एक्टिव क्यों होती हैं? तो चुनावों के टाइम पे, इवन चुनाव से एक दिन पहले तक किस प्रकार से मतदाता का माइंड डाइवर्ट कर दिया जाए, ये सारा चुनावी राजनीति का खेल है। देखिए, इस Chapter की जो प्रस्तावना है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो हम इसकी प्रस्तावना का भी डिस्कशन यहाँ पर करेंगे, जो कि हमें यही बता रही है कि चुनावी राजनीति है क्या। तो कई बार कुछ सामाजिक कारक होते हैं, कुछ आर्थिक कारक होते हैं, कुछ राजनीतिक कारक होते हैं, कुछ सांस्कृतिक कारक होते हैं, कुछ धार्मिक कारक होते हैं, जिससे कोई ना कोई व्यक्ति किसी ना किसी रूप से जुड़ा होता है। जैसे कोई व्यक्ति हो सकता है कि आर्थिक कारकों से जुड़ा हो, कोई व्यक्ति राजनीतिक कारकों से जुड़ा हो, कोई विचारधाराओं से जुड़ा हो, कोई संस्कृति से जुड़ा हो, कोई धर्म से जुड़ा हो, कोई भाषा से जुड़ा हो। तो ऐसे में वो ये बंदा चाहता है कि हमारी कम्युनिटी का विकास हो, और ऐसे में वो चुनावों में उस पार्टी का सपोर्ट करता है जो व्यक्ति उसकी कम्युनिटी का विकास करने की पूरी की पूरी 100% गारंटी लेता है। तो ऐसे में कई बार एक नई विचारधारा आती है जो सारी कम्युनिटी की विचारधाराओं को लेकर चलती है। तो ऐसे में जो चुनाव की राजनीति होती है ना, ये थोड़ी सी ना कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है। चुनाव के समय सारे भेड़िए क्या करते हैं, सारे भेड़िए रंगीन होकर होकर आते हैं और हम जैसी मासूम भेड़ों को, यानी कि साधारण जनता को लपेट लिया जाता है। हरिशंकर परसाई की एक बहुत अच्छी कहानी है भेड़ और भेड़िए। अगर आप उसे पढ़ेंगे तो आपको ज़बरदस्त तरीके से पता चल जाएगी कि डेमोक्रेसी होती क्या है। तो देखो, चुनाव राजनीति का संबंध उस राजनीति से है जो चुनाव के संदर्भ में है। चुनाव किसी विशेष समय में होते हैं, लेकिन चुनावी राजनीति चुनाव से पहले ही शुरू हो जाती है। हमें पता है एक लोकतांत्रिक देश में, हमारे भारत की अगर बात करें तो हर पाँच साल में चुनाव होते हैं, लेकिन चुनावी राजनीति एक साल पहले शुरू हो जाती है। जैसे कि 2024 में इलेक्शन है, तो 2024 में इलेक्शन है तो 2023 से ही राजनीति एकदम बहुत गर्मा गर्मी हो चुकी है। किसी को जेल भेजा जा रहा है, कोई कह रहा है कि इसने भ्रष्टाचार किया है, कोई कह रहा है उसने भ्रष्टाचार किया है। तो इस प्रकार से चुनावी राजनीति में केवल हम चुनावों के बारे में नहीं पढ़ते हैं, बल्कि हम ये भी पढ़ते हैं कि किस प्रकार से पॉलिटिकल पार्टीज जनता को इकट्ठा करती हैं, जनता को अपनी विचारधाराओं में लपेट लेती हैं। स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव होना तो लोकतंत्र की एक बात है ही है कि जहां पर स्वतंत्र चुनाव होते हैं, निष्पक्ष चुनाव होते हैं, हम कहते हैं कि वहीं की डेमोक्रेसी सफल है। जैसा कि हम सभी को पता है, हमारा संविधान 1950 में लागू हुआ और जब संविधान लागू हुआ तो उस समय वोट डालने की उम्र थी 21।
लेकिन आगे चलकर इस उम्र को घटा के 18 साल कर दी गई। तो आज के टाइम पे 18 साल से ऊपर के प्रत्येक व्यक्ति को जो वोट डालने का अधिकार है उसे हम सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार कहते हैं। और आपने लास्ट क्लास में पढ़ा ही था कि चुनाव करवाने का काम किसका होता है? इलेक्शन कमीशन का। तो चुनाव समय समय पर होते रहे, इसके लिए इलेक्शन कमीशन की स्थापना की गई, चुनाव आयोग की स्थापना की गई। चुनाव आयोग का काम है वो चुनाव करवाए, राजनीतिक दलों को मान्यता दे। अगर चुनाव में कहीं भ्रष्टाचार हुआ है तो उसकी वो खुलकर जाँच करें। कौन से प्रत्याशी चुनाव में भाग लेंगे, उनको टिकट कौन देगा? इलेक्शन कमीशन देगा। चुनाव में पूरी की पूरी निगरानी, कब चुनाव होने हैं, कब रिजल्ट होने हैं, वोटों की गिनती किस टाइप से होगी, ये सारे डिसीजन कौन लेने वाला है? इलेक्शन कमीशन ये सारे डिसीजन आपसे लेने वाला है। इसके अलावा अगर भारत की बात की जाए तो भारत में दो टाइप के चुनाव होते हैं, एक प्रत्यक्ष चुनाव और अप्रत्यक्ष चुनाव। प्रत्यक्ष चुनाव वो होते हैं जिसमें जनता डायरेक्ट रूप से भाग ले रही है, ठीक है, जिसमें जैसे कि प्रधानमंत्री का चुनाव है, मुख्यमंत्री का चुनाव है, इसमें जनता सीधे सीधे वोट डाल रही है, तो, तो हम इसे कैसे चुनाव कहते हैं? प्रत्यक्ष चुनाव कहते हैं। लेकिन जो वो चुनाव जिसमें जनता भाग नहीं डाल, भाग नहीं ले रही है, वो चुनाव कैसे कहलाते हैं? अप्रत्यक्ष चुनाव कहलाते हैं। लाइक that हम राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेते, हम उपराष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेते, तो ये किस टाइप के चुनाव होते हैं? अप्रत्यक्ष चुनाव, यानी कि जिसमें जनता सीधे सीधे भाग ले, वो चुनाव कैसे होंगे? प्रत्यक्ष चुनाव होंगे। और वो चुनाव जिनमें राष्ट्रपति, ओ, जिसमें जनता भाग नहीं लेगी, वो चुनाव कैसे होंगे? अप्रत्यक्ष चुनाव होंगे। तो प्रत्यक्ष चुनाव में जनता भाग लेती है, जैसे प्रधानमंत्री का हो गया, मुख्यमंत्री का चुनाव हो गया, लेकिन राष्ट्रपति के चुनाव में, उपराष्ट्रपति के चुनाव में जनता भाग नहीं लेती। ठीक है भाई। भारत में जनता जो है प्रतिनिधि चुनती है लोकसभा के माध्यम से, विधानसभा के माध्यम से और स्थानीय निकायों। तो लोकसभा में हम प्रधानमंत्री और विधानसभाओं में हम सीएम और स्थानीय निकायों में पंचायतों के लिए या नगर पालिकाओं के लिए नगरों में, इसके लिए बात करते हैं, जो कि पिछले चैप्टर में हमने चर्चा की थी। आर्टिकल 324 हमें पता क्या देता है? आर्टिकल 324 का पार्ट वन ये कहता है कि भारत में चुनाव करवाने के लिए एक संस्था होनी चाहिए, जिस संस्था का नाम है चुनाव आयोग। तो इस चैप्टर की प्रस्तावना है जो कि आपको ये बताती है चुनाव आयोग क्या है, चुनाव आयोग के क्या कार्य हैं। इसके साथ साथ हमारे देश में प्रत्यक्ष चुनाव होता है और अप्रत्यक्ष चुनाव भी होता है, चुनावी राजनीति क्या है, ये सारी चीज़ें हम इस चैप्टर की प्रस्तावना में पढ़ते हैं। आगे चैप्टर है कि भारतीय राज्यों में चुनावी राजनीति की व्याख्या कीजिए। तो देखो, भारत के राज्यों में आप देखोगे तो हम सभी को पता है भारत एक विभिन्नताओं भरा देश है। विभिन्न धर्म, विभिन्न जाति, विभिन्न भाषाओं वाला देश है भारत। ऐसे में बहुत सारे राजनीतिक दलों का निर्माण धर्म के आधार पर, भाषा के आधार पर और जाति के आधार पर हुआ है। तो ये बात भी बिल्कुल फिक्स ही है कि चुनाव के टाइम पर वो लोग अपने धर्म, जाति और भाषा का भरपूर रूप से इस्तेमाल करते हैं। इस प्रकार से हमारे देश में राज्यों की राजनीति समय समय पर प्रभावित होती रहती है। अब देखिए चुनावों का जो विश्लेषण किया, जब एक देखिए क्या होता है, जैसे चुनाव हुआ तो जब चुनाव होता है तो सबसे पहले ये देखा जाता है कि चुनाव में कितने लोगों ने भाग लिया, कितने परसेंट मतदान हुआ। कई बार आपने देखा होगा चुनाव के बाद न्यूज़ में कि इस बार 71 परसेंट लोगों ने मतदान में भाग लिया, यानी कि 29 परसेंट लोगों ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया।
अब चुनाव में जिन लोगों ने भाग लिया उन, उन लोगों का मूड क्या है, उन लोगों ने किस पार्टी को सपोर्ट किया है, सपोर्ट किया है तो क्यों किया है, दूसरे के सपोर्ट नहीं किया है तो क्यों नहीं किया है, तो ये सारा जो हम अध्ययन करते हैं इसी अध्ययन को सेफोलॉजी कहते हैं। यानी कि चुनाव के ऊपर आपको रिसर्च करनी है, चुनाव के ऊपर आपको अध्ययन करना है, तो उस विषय को क्या कहते हैं, सेफोलॉजी कहते हैं। तो सेफोलॉजी की बात की जाए तो भारत में बहुत सारी ऐसी विभिन्न किताबें लिखी हैं जिसमें हम चुनावी पैटर्न्स के बारे में पढ़ते हैं। और आज की अगर बात की जाए, भारत में राज्यों की राजनीति की बात की जाए तो ये एक विषय के रूप में सेफोलॉजी बहुत ज़्यादा लोकप्रिय हो चुकी है। 1960 के बाद की राजनीति तो <clears throat> बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो गई है, जिसके बारे में बहुत सारे प्रोफेसर रजनी कोठारी का नाम सबसे आगे आता है इसमें। उनकी जो किताबें, उन्होंने जो चुनाव का विश्लेषण किया वो सबसे ज़बरदस्त विश्लेषण है। तो उन्नीस सौ बावन से लेकर उन्नीस सौ सड़सठ तक, यानी कि 1952 से लेकर 1967 तक, जैसे कि मैंने लास्ट क्लास में ही पढ़ाया था आपको, कांग्रेस का दबदबा था। लेकिन 1967 के बाद भारत की राजनीति ज़बरदस्त हो गई। बहुत सारे राजनीतिक दल, जैसे कि मैंने पढ़ाया था आपको D M K, A I A D M K, जो कि साउथ इंडिया की राजनीति में उठे। पंजाब में अकाली दल की बात करें, मिजोरम में मिजो नेशनल फ्रंट की बात करें, नागा एसोसिएशन की बात करें, जम्मू कश्मीर में आप फारूक अब्दुल्ला साहब की जो पार्टी है उसकी बात करें, तो इस प्रकार से भारत में जो है उन्नीस सौ सड़सठ के बाद राजनीतिक दल बहुत सारे बढ़ गए राज्य स्तर पर। क्षेत्रीय नेताओं की भूमिका बढ़ गई, क्षेत्रीय पार्टियों की भूमिका बढ़ गई, जो कि किसी विशेष क्षेत्र, विशेष जाति, विशेष भाषा, विशेष संस्कृति से संबंधित थे। इसके अलावा कुछ नेता तो ऐसे थे भाई उन्होंने जो उठे तो क्षेत्रीय स्तर पर थे, यानी किसी राज्य से उठे थे, लेकिन उन्होंने राष्ट्रीय स्तर तक एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इवन सेंट्रल गवर्नमेंट में उन्हें मंत्रालय के पद भी मिले। एग्जाम्पल देता है, सबसे बड़ा नाम जब आता है वो चौधरी चरण सिंह जी का आता है। चौधरी चरण सिंह एक साधारण से किसान नेता, आगे चलकर छोटी सी पार्टी की स्थापना करेंगे और आगे चलकर देश के प्रधानमंत्री बन जाएंगे 1977 में। तो चौधरी चरण सिंह जैसे लोग जो हैं ये बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड बंदे हैं, जिनके बारे में अगर आप पढ़ते हैं तो आपको पता चलता है किस प्रकार से जिसके अंदर विलक्षण प्रतिभा है, नेतृत्व की प्रतिभा है, जो कि अगले चैप्टर में हम बात भी करेंगे। तो चौधरी चरण सिंह की बात की जाए तो ये उत्तर प्रदेश से संबंधित थे। 1977 में जनता पार्टी के शासनकाल के दौरान इन्होंने प्रधानमंत्री का पद भी अदा किया था, हालांकि दो चार महीने ही रहे थे। कुछ समय तक भारत के प्रधानमंत्री बने। जनता पार्टी में चौधरी चरण सिंह जैसे नेताओं और समाजवादियों ने जितनी भी पॉलिसी बनाई गई उसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इवन इतना ही नहीं, उनके ही प्रयासों से 1978 में मंडल आयोग की नियुक्ति की गई। मंडल आयोग ने आगे चलकर ओबीसी का मुद्दा उठाया था, यानी कि जब संविधान बना था तो एससी और एसटी को आरक्षण दिया गया था, लेकिन जब 77 में जनता पार्टी सरकार बनी तो उन्होंने विंध्येश्वरी प्रसाद मंडल की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया। इस आयोग ने अपनी रिपोर्ट सौंपी और आगे चलकर 1992 में ओबीसी का आरक्षण दिया गया, यानी कि आज जो आप ओबीसी सुनते हो ये ओबीसी सेंट्रल लेवल पर 1992 के बाद आया है। तो ऐसे में जब ओबीसी का मुद्दा उठा तो जातीय राजनीति और ज़्यादा हावी हो गई।
आगे यूपी की बात की जाए, बिहार की बात की जाए तो सरकारी नौकरियों में ओबीसी के आरक्षण की डिमांड की गई। एक और पार्टी भारत में इस दौरान बनी है, बीएसपी। यूपी की अगर बात करोगे तो यूपी में एक पार्टी है बहुजन समाजवादी पार्टी। हालांकि इसकी स्थापना काशीराम के नेतृत्व में होती है, लेकिन जो बड़ा नाम बीएसपी से आता है वो आता है मायावती जी का। तो आपने देखा होगा बीएसपी की अगर हम बात करें तो खासतौर पे यूपी में इसकी बहुत दबदबा रहा है। मायावती जी पांच बार सीएम बनी है, कहाँ पे? यूपी में। और कौन सी पार्टी का नेतृत्व लेकर? बीएसपी। बीएसपी अपने आप को दलित और वंचित वर्गों की पार्टी कहती है और इन्हीं के आधार पर वो अपनी नीतियां बनाती है और चुनावी राजनीति में वो दलितों का मुद्दा हर बार उठाकर अपनी रोटियां सेकती है। सामाजिक न्याय और धर्म की भी राजनीति में एक महत्वपूर्ण भूमिका होती जा रही है। भारत में 1960 के दशक के बाद जो चुनावों का अध्ययन किया गया है उसमें यह बताया गया कि भारत में तीन प्रकार की विधियां हैं। यानी कि अगर आप चुनाव पर रिसर्च कर रहे हैं तो एक तरीका है शोध सर्वेक्षण करो आप, दूसरा तरीका है परिवेश विश्लेषण करो। शोध सर्वेक्षण का मतलब आप रिसर्च कर रहे हो, वहाँ पर जा रहे हो, वहाँ पर देख रहे हो, लोगों से पूछ रहे हो। परिवेश विश्लेषण मतलब वहाँ की परिस्थितियाँ कैसी हैं, सिचुएशंस कैसी हैं। जैसे आज कश्मीर में चुनाव नहीं हो रहे हैं तो क्यों नहीं हो रहे हैं, पंजाब में चुनाव को क्या चीज़ें प्रभावित कर रही हैं और पश्चिम बंगाल में चीज़ों को क्या प्रभावित कर रही हैं, यूपी में क्या चीज़ें प्रभावित कर रही हैं। और तीसरा है फील्ड वर्क, आप खुद गए, डाटा इकट्ठा किया। सबसे अच्छा फील्ड वर्क को माना जाता है। रजनी कोठारी और माइनस वीनर ने कहा है कि आप अगर सर्वेक्षण करते हो, फील्ड वर्क करते हो, खुद जाते हो, तो चुनावी विश्लेषण का सबसे बढ़िया मुद्दा यही है कि आप वहाँ जा रहे हो, डायरेक्ट जनता से पूछ रहे हो, डायरेक्ट लोगों के सर्वे कर रहे हो, इससे आप ना लोगों के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी इकट्ठी कर सकते हो। तो भारत में अगर आप चुनावी अध्ययन करोगे तो चुनावी अध्ययन करने में एक संस्था है भारत में जिसका नाम है विकासशील समाज अध्ययन केंद्र, जिसे हम शॉर्ट में सी एस डी एस भी कहते हैं। इसने एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है भारत में चुनाव अध्ययन की। तो अब तक हमने चैप्टर में सिर्फ इतना सा पढ़ा है कि चुनावी राजनीति का अर्थ क्या है और भारत में चुनावी राज्यों की राजनीति की अगर बात की जाए तो बहुत सारे राजनीतिक दलों का उदय हुआ है और इन छोटे-छोटे राजनीतिक दलों ने न सिर्फ उस क्षेत्र की राजनीति को प्रभावित किया भाई, बल्कि साथ ही साथ इन्होंने सेंट्रल गवर्नमेंट में भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। आगे चैप्टर में चुनावी राजनीति और लोकतांत्रिकरण के बारे में बताया गया है। तो देखिए, अगर आप कह रहे हैं कि आप एक डेमोक्रेटिक कंट्री में रह रहे हैं तो डेमोक्रेसी का मतलब क्या है, लोकतंत्र का मतलब क्या है? तो लोकतंत्र का मतलब है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का पार्टिसिपेशन हो राजनीति में, ज़्यादा से ज़्यादा लोग चुनावी राजनीति में भागीदारी करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग वोट डालें। और ऐसे में हम ये कहते हैं कि जिस देश में चुनाव सफल हैं उस देश में लोकतंत्र सफल है। लेकिन आए दिन चुनाव पे ये धब्बा लगता रहता है, क्या चुनाव निष्पक्ष हो रहे हैं? आए दिन चुनावी राजनीति में जब रिजल्ट आता है तो किसी दल पर एक खास निशाना लगाया जाता है, ईवीएम हैक हो गई या फिर बूथ कैप्चरिंग हो गई।
तो जब हम चुनावी राजनीति की बात करते हैं तो आज बीसवीं शताब्दी में मतदाताओं की भागीदारी बढ़ती जा रही है। अगर आप पहले के चुनाव देखोगे तो वोटर्स इतने ज़्यादा नहीं थे। उसका एक कारण था, एक तो लोग अशिक्षित थे, लोगों को इतना पता नहीं था वोटिंग के बारे में। दूसरी बात यह, बहुत कम ही लोगों को वोट डालने का अधिकार था। अगर आप इतिहास पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि शुरुआत में जितने भी देश डेमोक्रेटिक थे उन्होंने केवल उन लोगों को वोट डालने का अधिकार दिया था जो या तो शिक्षित थे या फिर जो लगभग तीन दिन की आमदनी टैक्स के रूप में पे करते थे। विभिन्न किताबों में तो ये तक लिखा है कि महिलाओं को, दासों को और गरीबों को वोट डालने का अधिकार भी नहीं होना चाहिए। लेकिन भारत में स्वतंत्रता के बाद सभी लोगों को वोट डालने का अधिकार दिया गया। महिला हो, आदिवासी हो, दलित हो, ओबीसी हो, ग्रामीण वर्ग हो, सबको वोट डालने का अधिकार दिया गया। चुनाव आयोग का निर्माण किया गया। मतदान के लिए लोगों के अंदर राजनीतिक चेतना जागी की, अवेयरनेस के प्रोग्राम चलाए गए, जगह जगह जाकर कैंप लगाए गए, ढिंढोरे पिटवाए गए। और आज आप देखते हैं टेलीविज़न के माध्यम से, इंटरनेट के माध्यम से, रेडियो के माध्यम से, जो भी जहाँ पर कम्युनिकेशन का साधन है उसके माध्यम से लोगों के अंदर अवेयरनेस जगाई जाती है कि भैया अगर आप कोई अधिकार का प्रयोग कर सकते हो तो वो वोट डालने का अधिकार का प्रयोग करिए। तो इस प्रकार से चुनावी राजनीति के माध्यम से लोकतांत्रिकरण को बढ़ावा दिया जा रहा है। इसके बारे में अगर आपको और ज़्यादा पढ़ना है तो यहाँ पर कुछ किताबों के नाम लिखे हैं जो कि मैंने हाईलाइट ऑलरेडी कर रखे हैं, इन्हें आप पढ़ सकते हैं। जैसे कि rise of plebeians, the changing face of Indian legislative assemblies, इस किताब को आप पढ़ सकते हैं। इसके अलावा भारत में जाति, लिंग, आयु, व्यवसाय आदि के संदर्भ में लगातार चुनाव में बदलाव आया है। आज भारत की जो चुनावी राजनीति है उसमें कमजोर वर्ग, दलित, ओबीसी, महिलाएं, धार्मिक अल्पसंख्यक, इन सब का लोकतंत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभती जा रही है। इवन इनकी जो संख्या है वो भी बढ़ती जा रही है, इनकी भागीदारी जो है, पार्टिसिपेशन रेट जो है वो भी बढ़ता जा रहा है। जैसे कि योगेंद्र यादव ने भी अपनी किताबों में इसके बारे में लिखा है कि भारत में जो लोगों की भागीदारी बढ़ रही है ये दूसरी लोकतांत्रिक उभार है देश में। ठीक है भाई, यहाँ से जो क्वेश्चन बनता है अब तक वो ये बनता है, चुनावी राजनीति का अर्थ बताइए और भारत में चुनावी राजनीति और लोकतंत्र के बीच में संबंध बताइए। आगे क्वेश्चन है चुनावी राजनीति के तरीके, भारत में चुनावी राजनीति के पैटर्न्स क्या है, यानी कि चुनावी राजनीति में कौन कौन से हथकंडे अपनाती हैं पॉलिटिकल पार्टियां। तो देखो भाई, चुनावी राजनीति में दो हथकंडे अपनाए जाते हैं, हमेशा ध्यान रखना। पहला धन और दूसरा अपराध। यानी कि पहले तो आपको लोभ दिया जाएगा, ऐसी लोक लुभावन नीतियां लागू की जाएंगी, हम तो रोजगार देंगे, फ्री पैसा देंगे, पेंशन सुविधाएं देंगे, हर बच्चियों को दो दो हज़ार रुपये देंगे, साइकिल बांटी जाएगी, लैपटॉप बांटे जाएंगे, बिजली हो या ना हो बट लैपटॉप बांट दिए जाएंगे। दूसरा तरीका है अपराध, लोगों के अंदर खौफ पैदा कर दिया जाएगा क्षेत्रीय नेताओं द्वारा। बहुत बड़े बड़े नाम है, मैं लूंगा नहीं नाम, आप सभी को पता है, क्षेत्रों पे दबदबा कर रखा है, अगर भाई साहब मैं चुनाव हार गया तो आप देख लेना। तो यानी कि डर से और धन से चुनावों को सबसे ज़्यादा प्रभावित किया जाता है।
तो पिछले कुछ दशकों में अगर हम बात करें तो भारतीय राजनीति में बहुत सारे बदलाव आए हैं, बहुत सारे राजनीतिक गठबंधनों का उदय हुआ है, बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टियों का उदय हुआ है। यूपी, बिहार और तमिलनाडु के एग्जाम्पल्स लेकर हम समझेंगे भी किस प्रकार से धन का प्रयोग किया जा रहा है राजनीति में, अपराध का भूमिका किस प्रकार से बढ़ती जा रही है। बीएसपी की बात की जाए तो उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर उन्नीस सौ पचानवे में उसने समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन किया। इसी प्रकार में आगे चलकर उसने बीजेपी से गठबंधन किया, यानी कि अलग अलग विचारधाराओं की पार्टियाँ हैं, लेकिन क्या कर रही हैं, चुनावों में अपनी सत्ता स्थापित करने के लिए उन पार्टियों के साथ गठबंधन कर ले रही हैं जिनके साथ उनका कोई मेल नहीं है। बीएसपी दलितों की बात करती है, समाजवादी पार्टी समाज के सिद्धांतों की बात करती है, निर्धनता उन्मूलन की बात करती है, और इन दोनों का गठबंधन हो गया। बताइए आप, एक तरफ बीजेपी और बीएसपी एक दूसरे को कटाक्ष कर रही हैं, एक दूसरे का विरोध कर रही हैं, और जब चुनाव में फैसले आए तो क्या कर लिया, गठबंधन कर लिया। यानी कि जनता को मूर्ख बनाने का एक सिंपल सा तरीका ही तो है। ऐसे आप बिहार की तरफ जाओगे, उपेंद्र कुशवाहा का नाम आएगा, उनने एक पार्टी बनाई थी आरएलएसपी, राष्ट्रीय लोकदल समतावादी पार्टी। ऐसे जीतन राम मांझी की एक पार्टी हिंदुस्तान आवाम मोर्चा। बिहार में जेडीयू और राजद जैसे बड़े बड़े दल हैं, कब किसके साथ गठबंधन कर लेते हैं पता ही नहीं चलता। नीतीश कुमार की सरकार कभी बीजेपी के साथ बनती है, कभी नीतीश कुमार की सरकार तेजस्वी यादव के साथ बनती है। तो ऐसे में जो हमारे यहाँ चुनावी राजनीति है उसके तरीके ये हैं, आप धन देकर गठबंधन कर लीजिए, आप डरा धमका कर कर लीजिए, या फिर आप अलग विचारधारा के साथ जोड़ लीजिए। उद्देश्य कुल मिलाकर यह है कि मुझे सत्ता की प्राप्ति करनी है, उसमें चाहे मैं जनता की आकांक्षाओं को लपेट दूं, चाहे जनता का विकास हो या ना हो, मेरा विकास होना चाहिए। आगे हम राज्यों की चुनावी मुद्दों की बात करने जा रहे हैं। तो बहुत सारे मुद्दे हैं जो लोगों का मत निर्धारण करते हैं। चुनाव से एक दिन पहले भी ना व्यक्ति का पता नहीं होता वोट किसे देगा, सही बता रहा हूँ मैं आपको। वो सोचता है मैं इस पार्टी को वोट दूँगा, लेकिन अगर अचानक से कोई घटना घट जाए ना तो एक सेकंड में बंदे का माइंड डाइवर्ट हो जाता है और वो जाता है अगले दिन किसी और को वोट दिया जाता है। क्योंकि जनता ना बड़ी भोली है, बिकॉज़ जनता ना एजुकेटेड नहीं है, जनता ने ना समाज का वो चेहरा नहीं देखा है। जनता अगर किताबों को पढ़ती ना, जनता अगर किताबों के अंदर के शब्दों को सुनती तो शायद उसे समाज का घिनौना रूप आपके सामने समझ में आ जाता। तो चुनाव में ना विभिन्न प्रकार के मुद्दे होते हैं। ये मुद्दे बहुत सारे होते हैं, आर्थिक रूप से भी हो सकते हैं, सामाजिक रूप से भी हो सकते हैं, सांस्कृतिक रूप से भी हो सकते हैं, राजनीतिक रूप से भी हो सकते हैं। ऐसे में कुछ मुद्दे ऐसे होते हैं जो हमारे डेली रूटीन को प्रभावित करते हैं, जैसे रोजगार, महँगाई, स्कूल, अस्पताल, रोड, सड़क सुविधाएँ, सामाजिक न्याय, कल्याण, धार्मिक सांस्कृतिक पहचान, सिस्टम, ये सारी चीज़ें हमें डेली रूटीन को प्रभावित कर रही है। तो डेली रूटीन के मुद्दों को उठाकर कई बार ना राजनीतिक खेल खेला जाता है। ये भारत के चुनावी मुद्दे हैं। इसके अलावा वर्तमान में जाति आधारित और धर्म आधारित जो राजनीति है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। कह रहा है बीजेपी ने अखिल भारतीय स्तर पर धार्मिक पहचान का बढ़ावा दिया है। बीजेपी एक सांस्कृतिक विकास के एजेंडे से पिछले दिनों में उसने एक बहुत बड़ा बदलाव कर दिया है। उसने राजनीति में इस टाइप से एकदम से ग्राफ को अपने बढ़ाया है, सिर्फ और सिर्फ धर्म का नाम लेकर।
इसके साथ साथ कुछ और पार्टियां जो जाति के आधार पर अपना मुद्दा उठाती हैं, लाइक that BSP. उत्तर पूर्वी भारत में जब आप जाओगे तो निर्जातीय पहचान है, यानी कि कोई बोडोलैंड की डिमांड कर रहा है जो कि हमने लास्ट चैप्टर में पढ़ा था, कोई कह रहा है कि हम मिजो लोग हैं, कोई कह रहा है हम असमी लोग हैं। इसी प्रकार से आंध्र प्रदेश में तेलुगु लोगों ने तेलंगाना की डिमांड करी। तो ऐसे में जो इनकी डिमांड है ये चुनावी राजनीति में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं, क्योंकि ये लोग ये सोचते हैं चुनाव का टाइम आ गया है, अगर हम अपनी डिमांड रख देंगे और जो राजनीतिक दल इस डिमांड को पूरा करेगा हम उसे वोट देंगे। ऐसे में राजनीतिक दल भी वायदे कर देते हैं, हाँ भाई हम तुम्हारी डिमांड पूरी करवाएंगे, चाहे उसके लिए देश खतरे में आ रहा है आने दो। वर्तमान में सोशल मीडिया की भूमिका बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। YouTube, WhatsApp, Instagram, Snapchat and so more things जितनी आप जानते हो, हर कहीं पे क्या हो रहा है, सरकारी चीज़ों का प्रचार प्रसार किया जा रहा है। सरकार अपनी नीतियों को जनता तक पहुंचा रही है, क्योंकि जनता जिस माध्यम से जुड़ेगी सरकार उसे उस माध्यम से जोड़ेगी। सरकार लोगों के अंदर चेतना जागृत कर रही है, अवेयरनेस फैला रही है। 1990 से पहले की बात की जाएंगे तो अगर आप देखेंगे 1990 से पहले व्हाट्सएप नहीं है, इंटरनेट की पहुंच नहीं है, लोगों के पास सेल फोन्स नहीं है। तो अब दिक्कत क्या है इससे? दिक्कत यह है कि आप लोगों से केवल टीवी के माध्यम से जुड़ सकते हो, रेडियो के माध्यम से जुड़ सकते हो। लेकिन आज लगभग हर व्यक्ति के पास फ़ोन है, हर व्यक्ति के पास इंटरनेट है, हर एक व्यक्ति सोशल मीडिया का यूज़ कर रहा है। तो इसलिए सोशल मीडिया ने आज बहुत ज़्यादा प्रभावित कर दिया किसको, राजनीति को। कुछ लोगों का मानना है आर्थिक सुधारों की वजह से भी राज्य की भूमिका में कमी आई है। यानी कि 1990 की बात की जाए तो 1990 के बाद भारत में विकास का मॉडल जो है वो निजीकरण आया, जो कि हमने भूमंडलीकरण वाले चैप्टर में पढ़ा भी था। अब निजीकरण से पता क्या हुआ, बड़ी बड़ी कंपनियां हमारे यहाँ लग गई हैं। अब जो बड़ी बड़ी कंपनियां लग गई हैं तो वायदे तो ये किए गए लोगों से, भाई ये कंपनी हमारे यहाँ लगेगी तो इससे हमारे एफ डी आई आएगा, बड़े पैमाने पर देश की आमदनी बढ़ेगी, लोगों को रोजगार मिलेगा, अच्छी अच्छी तकनीक आएंगी, क्षेत्र का विकास होगा। लेकिन क्या हुआ, सरकार जो डिसीजन ले सकती थी ना, वो डिसीजन लेने की क्षमता में कमी आई। देखो सरकार का काम क्या है, सरकार का काम यह है कि वो हमारी सुरक्षा करे, हमारे लिए शिक्षा, रोजगार, शुद्ध पीने का पानी, सड़कों का निर्माण करवाए। लेकिन वर्तमान में ना सरकार का काम सिर्फ सिक्योरिटी रह गया है कि वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हमारी सुरक्षा करे, हमारे देश की सीमाओं को सुरक्षित करे। जबकि पीने का पानी प्राइवेट कंपनियां दे रही हैं, बिजली प्राइवेट कंपनियां दे रही हैं, सड़कें प्राइवेट कंपनियां बनवा रही हैं। तो एक से एक डेली रूटीन का जो काम है वो प्राइवेट कंपनियां करने लगी हैं। इसलिए यहाँ पर एक लाइन यूज़ की जा रही है कि सरकार की क्षमताओं में कमी आई है, क्योंकि वो सभी क्षमताएं किसके पास जा रही हैं, बाजार के पास जा रही हैं। निजी क्षेत्र ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। 1991 के बाद निजी क्षेत्र एकदम से बढ़ गया, क्योंकि निजी क्षेत्र पर जो बाउंडेशन थी वो सारी खत्म कर दी गई। तो एफडीआई विदेशी पूंजी निवेश को बढ़ावा देने की बात की गई है। एग्जाम्पल्स जो हमने लास्ट चैप्टर में पढ़ा था, चंद्रबाबू नायडू। चंद्रबाबू नायडू ने हैदराबाद में सॉफ्टवेयर हब स्थापित किया और आज आप देख सकते हो हैदराबाद एक ग्लोबल सिटी बन चुकी है। इसी प्रकार से एस एम कृष्णा ने बेंगलोर को एक नए आईटी सेक्टर को बढ़ावा दिया। आज आप देखते हो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का क्षेत्र बेंगलोर किस प्रकार से विकसित हो चुका है। गुजरात में नरेंद्र भाई मोदी जब वो सीएम थे वहाँ के, तो उन्होंने वहाँ पे विदेशी निवेश को बढ़ावा दिया।
लेकिन जब ये विदेशी निवेश को बढ़ावा दिया जाता है बड़ी बड़ी कंपनियाँ लगाई जाती हैं तो इससे एक और समस्या आती है, ज़मीन अधिग्रहण। सरकारें क्या कर लेती हैं, आदिवासियों की या फिर किसानों की ज़मीनों को कुछ मुआवजा देकर कब्जा कर लेती हैं और वहाँ से उन लोगों को ज़बरदस्ती हटा दिया जाता है। ऐसे में उन लोगों के सामने ये समस्या आती है कि वो विस्थापित हो गए हैं तो अब वो कहाँ रहेंगे, पुनर्वास उनका कैसे होगा, अगर वो जहाँ रहेंगे क्या उन्हें वहाँ रोजगार मिल जाएगा। एग्जाम्पल बताता हूँ मैं आपको। मान लीजिए नोएडा में, नोएडा के जेवर में एक बहुत बड़ा एयरपोर्ट बन रहा है। वहाँ पर जो लोग रहते थे, पता है वो क्या करते थे, वहाँ खेती करते थे और हर साल गेहूँ चावल उगाकर अपना पेट भरते थे। सरकार ने उस ज़मीन को अधिग्रहण कर लिया हाईवे बनाने के लिए, माफ़ कीजिएगा, हाईवे के साथ साथ एयरपोर्ट बनाने के लिए। तो वहाँ के लोगों को मुआवजा दे दिया गया और लोग वो जगह छोड़कर चले गए। लेकिन अब वो नई जगह जब जाएंगे तो उन्हें वो रोजगार के साधन नहीं मिलेंगे, वो अपना पक्का घर बनवा लेंगे उस पैसे से। अब वो पक्का घर ना गेहूँ उगा कर नहीं देगा और आने वाले समय में वो घर भी बिक जाएगा उनका और गरीबी की दलदल में फंस जाएंगे। तो ये जमीन अधिग्रहण का मुद्दा है चुनावी राजनीति में एक महत्वपूर्ण मुद्दा बन जाता है। जब कोई सरकार जमीन अधिग्रहण करती है तो विपक्षी पार्टियां पता है क्या करती हैं, उसका विरोध करती हैं, और जब विपक्षी पार्टी की सरकार बनती है तो वो भी जमीन अधिग्रहण करती हैं। तो ऐसे में विकास और सामाजिक कल्याण में बड़ा मुद्दा उठ जाता है। एग्जाम्पल के लिए पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जमीन अधिग्रहण हुआ था और बंगाल में जब नंदीग्राम में जमीन अधिग्रहण हुआ था तो बड़े पैमाने पर यहाँ पर दंगे हुए थे। 2004 में मुलायम सिंह यादव की सरकार ने गौतम बुद्ध नगर, जो कि नोएडा में है, उसका जमीन अधिग्रहण किया। 2007 में मायावती जी की सरकार ने यमुना एक्सप्रेसवे के लिए जमीन का अधिग्रहण किया। तो ये जमीन अधिग्रहण था, ये चुनावी मुद्दा बन गया। 2011 की जो सरकार थी उसने बंगाल में नैनो फैक्ट्री लगाने की इजाज़त दी, इसका भी बड़े पैमाने पर विरोध किया गया। तो जमीन अधिग्रहण का मुद्दा हमेशा राजनीति में गरमाया रहता है। आजकल झुग्गी झोपड़ियों का मुद्दा बहुत गरमाया हुआ है दिल्ली में। भारत में आर्थिक सुधारों का जो आयोग है, मंडल आयोग है, उसकी सिफारिशों को लागू किया गया, उसका भी शुरू में विरोध किया गया, बड़े पैमाने पर दंगे फसाद हुए, सुप्रीम कोर्ट ने उसमें एंट्री मारी। इसके अलावा हरियाणा राजस्थान की बात करोगे तो आप वहाँ पर जातिवाद चल रहा है, जाटों को आरक्षण देने की बात की जा रही है। महाराष्ट्र गुजरात में मराठाओं और पटेल को लेकर मुद्दा चलता रहता है। राजस्थान में गुजरों को लेकर और एसटी को लेकर भी मुद्दा उठता रहता है। यूपी में अति पिछड़ा वर्ग यानी कि ओबीसी के कोटे की बात की जाती है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि हमारे चुनाव में किस प्रकार से धर्म, राजनीति, जातियां, इसके अलावा क्षेत्रों का अधिग्रहण करना, धन, अपराध, ये बहुत सारे मुद्दे रहते हैं जिन पे हर बार बात की जाती है। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ, इतना पढ़ने के बाद आपको ये जरूर पता चल गया होगा कि सगा तो कोई है नहीं। जितनी भी पॉलिटिकल पार्टियां हैं, देखिए पॉलिटिकल पार्टी के बिना देश नहीं चल सकता, लेकिन पॉलिटिकल पार्टी हमारा यूज़ क्यों कर रही है पता है आपको? उसके जिम्मेदार हम हैं। उसका रीज़न ये है, हमें अपने राइट्स पता नहीं है, हमें अपने अधिकार नहीं पता। चुनाव में जब कोई बंदा एक आता है हमारे सामने और एक अच्छा सा भाषण देता है, हम तालियां पीटते हैं और हम कहते हैं हाँ भाई कितना बढ़िया बोला, लेकिन उसने लॉजिकल बातें की क्या? उसने अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन बातें की? संविधान के अनुच्छेदों के हिसाब से उसने बातें करी?
आर्टिकल हमें क्या राइट्स देते हैं और क्या वो उसके हिसाब से काम कर सकता है। कोई बंदा आता है और ये कह देता है हम आपके क्षेत्र में अस्पताल बनवाएंगे, आप कहते हैं हाँ हाँ बहुत खुश हुए। क्या आपने उससे पूछा कि आपके क्षेत्र में वो ज़मीन कहाँ पर है अस्पताल बनवाने की? इतना कंजेस्टेड एरिया है आपका, कोई भी आ रहा है किसी भी छत पे टावर लग जा रहे हैं। क्या आप कभी पूछते हैं कि जो रेजिडेंशियल एरिया वहाँ पर टावर कैसे लग गए, यहाँ पर कैंसर कॉलोनी बन जाएगी ये क्षेत्र, उसके लिए कौन जिम्मेदार होगा? लेकिन हम ना सड़क और नाली के नाम पर वोट देते हैं। सड़क और नाली के नाम पर जब हम वोट देते हैं ना, तो हमारी वोटिंग जीरो ही है एक तरीके से, बस हम वोट देने जा रहे हैं। इसी वजह से हमारा शोषण हो रहा है, क्योंकि हमारे अंदर चुनावी अवेयरनेस नहीं है, इसलिए हमें किताबों में ये चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं। और यूथ ना समाज को चेंज कर सकता है, लेकिन अफसोस है कि यूथ ना पढ़कर पास नहीं हो रहा। पास तो हो रहा है, वो हो भी जाएगा, आप भी होंगे, लेकिन अगर आप पढ़कर पास हो रहे हैं ना तो आप क्वेश्चन पुट करेंगे, आपके अंदर ना क्वेश्चन मार्क आएगा, और वो क्वेश्चन मार्क के लिए ना हम मेहनत कर रहे हैं। I hope so आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। आगे चैप्टर का सारांश है, चैप्टर यहीं पर फिनिश होता है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट चैप्टर की वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।